नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। स्टूडेंट, इस वीडियो में हम देखेंगे आपका class 12 maths में जो आपका चैप्टर नंबर 5 चल रहा है Continuity and Differentiability का, इसमें हम एक्सरसाइज 5.6 कर रहे थे स्टूडेंट, ये आपकी NCERT बुक, ठीक है। तो इसमें आपने क्या किया था, इसमें क्वेश्चन नंबर 7 तक मैं आपको कंप्लीट बता चुका हूं। आपको पता ही है पैरामेट्रिक फॉर्म वाली इक्वेशन ऊपर लिखा भी है कि एक्स और वाई, यानी कि आपको एक एक्स दिया होता है और एक क्या दिया होता है वाई, सब जगह आपका यही चल रहा है एक्स वाई, ठीक है। तो आपको क्या करना है इसमें, इसमें d y upon d x निकालना है। इसका तरीका क्या था आपको अच्छी तरह से पता होगा, क्वेश्चन नंबर 7 तक आपने देखे होंगे कि अगर मुझे इसमें d y upon d x निकालना है तो हमें क्या फॉर्मूला लगाना पड़ता है, d y upon d x into d t upon d x, ये वाला। तो स्टूडेंट इसका मतलब आपने एक तो d y upon d t निकालना है जो कि यहाँ से निकलेगा आपका, और एक d t upon d x निकालना जो कि एक्स वाले से आपका निकलेगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को, differentiate with respect to t. आप लिख सकते हैं यहाँ पे differentiate with respect to t, आप लिख लीजिएगा, ठीक है स्टूडेंट। तो मैं लिख रहा हूँ differentiate with respect to t, t के रेस्पेक्ट में करेंगे तो इधर तो हो जाएगा स्टूडेंट आपका d x upon d t, ठीक है जी। कोई प्रॉब्लम यहाँ पे आई होप आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। चलिए ए ए क्या है इसमें कांस्टेंट, तो अंदर हो जाएगा अलग अलग, ठीक है। डी अपॉन डी टी किसका होगा आपका, यहाँ पे कॉस टी का होगा, और plus d upon d t किसका होगा स्टूडेंट, लॉग, और ये है टेन टी बाई टू, ठीक है, इसका होगा। डन बात। चलिए तो इसको भी लेंगे अभी, पहले इसको कर लेते हैं, ठीक है। चलिए तो ए कॉस टी का क्या होगा स्टूडेंट, माइनस का साइन टी होता है, क्लियर। और आपको अच्छी तरह से पता है स्टूडेंट कि d upon d x log के लिए ये क्या है पूरा एक्स है स्टूडेंट। तो अगर मैं बोलूँ d upon d x log x क्या है, आपको अच्छी तरह से पता चल गया होगा d upon d x log x का इतने सारे आपने क्वेश्चन कर लिए हैं तो वन अपॉन एक्स होता है जी, ठीक है। लेकिन एक्चुअली में ध्यान रखना ये एक्स नहीं है, मतलब टी नहीं है, एक्चुअली टी के रिस्पेक्ट में चल रहा ना, ठीक है। लेकिन हम जनरल जो फॉर्मूला करते हैं वो एक्स के फॉर्म में याद करते हैं ना। तो लॉग एक्स का क्या होता है वन अपॉन एक्स, एक्स मतलब student tan t by two हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये एक्चुअली में एक्स यानी कि टी थोड़ी ना है, तो डी अपॉन डी टी यहीं से लग जाएगा किसका, इसका टेन टी बाई टू का, ठीक है जी। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। ए अंदर क्या है माइनस का साइन टी प्लस का one upon tan t by two, tan t by two ऐसे रहने दो। अच्छा टेन एक्स का क्या होता है स्टूडेंट, टेन एक्स का आपको बता रखा formula d upon d x, अगर आप टेन एक्स का देखेंगे स्टूडेंट तो ये होता है आपका सेक स्क्वायर एक्स। क्या होता है जी, सेक स्क्वायर एक्स। आप ध्यान रखना ये टी की जगह एक्चुअली टी बाई टू है, तो टेन एक्स का लिखेंगे आप सेक स्क्वायर एक्स, एक्स मतलब टी बाई टू, ठीक है। लेकिन क्या एक्चुअली में टी है, नहीं, ये तो टी बाई टू है, इसका दोबारा करेंगे फिर, ठीक है। थोड़ा लेंथी मतलब इसी तरह चेन बनती रहती है नहीं, टी बाई टू का आपका दोबारा होगा क्योंकि एक्चुअली ये टी थोड़े ना था। हाँ अगर टेन टी होता ना स्टूडेंट, ये टेन टी होता तो मैं डायरेक्ट लिख देता सेक स्क्वायर टी, बस बात खत्म। लेकिन एक्चुअली स्टूडेंट टी नहीं है तो टी बाई टू है, तो उसका differentiate करना पड़ेगा।
ए माइनस का साइन टी, देखते रहिए ध्यान से, प्लस का one upon student tan t को लिख दो आप साइन टी बाई टू और अपॉन में आ जाएगा कॉस टी बाई टू। होता है ना साइन अपॉन कॉस क्या होता है, टेन ही तो होता है, ठीक है। और सेक किसका रेसिप्रोकल है, कॉस का, यानी कि वन अपॉन इसको लिख दीजिए cos square t by two, ठीक है, डन बात, कोई प्रॉब्लम। अच्छा टू तो कांस्टेंट है, टी का क्या हो जाएगा वन, तो वन बाई टू आ गया फाइनल, ठीक है, क्या आ गया ये वन बाई टू। स्टूडेंट यहाँ पे देखिए एक cos two t, cos t upon two से एक कॉस टी अपॉन टू क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कितनी पावर एक्चुअली दो पावर है, तो एक पावर तो कट ही सकती है। तो ए यहाँ पे बचा आपका माइनस का कितना स्टूडेंट साइन टी और plus one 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 into करेंगे सबका वन ही आएगा, टू इसी, इसी लाइन में आ रहा, टू को सबसे आगे इधर साइन टी बाई टू और क्या student cos t by two. Done है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्टूडेंट आपको पता होगा साइन टू एक्स का फॉर्मूला, किसका स्टूडेंट साइन टू एक्स का फॉर्मूला होता है, बहुत इंपॉर्टेंट रहा, पीछे कई वीडियो में मैंने बता दिया है, ठीक है। ये वाला two sine x cos x, ये अच्छा सा फॉर्मूला है, लेकिन एक्चुअली स्टूडेंट ये एक्स एक्स नहीं है बल्कि ये हाफ में, इनको हाफ में कैसे करेंगे, टू एक्स का आधा कितना हुआ, एक्स हुआ, तो इधर भी एक्स का आधा कितना हो जाएगा, आधा यानी कि हाफ एक्स बाई टू, इधर एक्स का आधा एक्स बाई टू। तो स्टूडेंट ये वाला फॉर्मूला इसमें लगेगा, कौन सा वाला, हाफ वाला। देखिए two sine x by two cos x by two, क्या लिख देंगे इसको हम, साइन एक्स लिख देंगे। तो सेम एज इट इज यहाँ एक्स जगह क्या हो गया, टी, मतलब हम फॉर्मूले जनरली एक्स की फॉर्म में लिखते हैं ना, यहाँ पे टी है तो टी लिख लेंगे, two sine t by two cos t by two, क्या लिख देंगे हम, साइन टी लिख देंगे, क्या लिख देंगे स्टूडेंट, साइन टी। तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस का साइन टी प्लस इसकी जगह लिख देंगे हम नीचे साइन टी, कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ए एलसीएम क्या आ रहा है स्टूडेंट आपका, साइन टी क्या आ रहा है, एलसीएम आ रहा, इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, माइनस का साइन स्क्वायर टी हो गया, आपको अच्छी तरह से पता है, और प्लस क्या आएगा, वन आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट, प्लस क्या आ जाएगा वन। आप थोड़ा सा इसको आगे पीछे कर लें, मतलब ए इसको वन को आगे कर दें और माइनस साइन स्क्वायर टी को पीछे कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम यहाँ भी नहीं है। और आपको स्टूडेंट पता है अच्छी तरह से one minus sine square t क्या होता है, आपको पता होगा sine square one minus sine square t क्या होता है, ठीक है, क्या होता है, कॉस स्क्वायर टी होता है, अपॉन में आ जाएगा साइन टी। स्टूडेंट किसका वैल्यू आ गया आपका, d x upon d t का वैल्यू। आपको पता ना कहाँ से आया भैया, आपको ये फॉर्मूला तो अच्छी तरह से पता है, टेन से चला आ रहा है, sine square x plus cos square x क्या होता है, वन होता है, तो साइन को उधर ले जाओ माइनस कर दो, तो कॉस स्क्वायर एक्स कितना हो जाएगा फिर one minus sine square x, तो वन माइनस साइन स्क्वायर की जगह क्या रख दिया मैंने, कॉस स्क्वायर एक्स रख दिया यहीं पे, ठीक है, समझ में आ गया कैसे हुआ। अब स्टूडेंट ये एक्चुअली किसका वैल्यू आ रहा है आपका, d x upon d t का। हमको यहाँ फॉर्मूले में क्या मांगता है, डी टी अपॉन एक्स, यानी कि इसको मुझे क्या करना पड़ेगा, पलटना पड़ेगा, पलटा हुआ वैल्यू मांगता है, तो इसको लिख दो d t upon d x, तो ये उल्टा हो जाएगा, इधर हो जाएगा साइन टी और नीचे हो जाएगा आपका ए कॉस स्क्वायर टी। कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है स्टूडेंट, ठीक है। चलिए अब एक और करना था स्टूडेंट, तो अभी आपने किसका किया था, ये तो अभी एक्स वाले को सॉल्व किया, अभी किसको किया था, एक्स वाले को, अभी वाई भी तो है, Y के लिए क्या चाहिए आपको, d y upon d t निकालना पड़ेगा। तो y इक्वल टू कितना देखिए ए साइन टी है, देखिए यहीं पे आराम से हो जाएगा क्योंकि वो छोटा सा है, ठीक है। तो आपका ये भी है y equal to a sine t भी है, तो y का करेंगे t के रेस्पेक्ट में, तो इधर हो जाएगा d y upon d t, इधर a क्या है constant, d upon d t फिर किसका होगा स्टूडेंट, साइन टी का होगा, आपको पता है साइन टी का क्या होता है कॉस टी, बात खत्म। देखिए सिंपल था, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, तो ये तो बहुत छोटा था, ठीक है जी, ये भी हो गया। अब आपको क्या निकालना है <clears throat> d y upon d x आपको निकालना है स्टूडेंट, ठीक है। तो आराम से आप निकाल लेंगे d y upon d x. तो d y over d x होता है कितना जी, d y upon d t into d t upon d x, ठीक है जी, ये वाला आप लगा लेंगे। तो देखिए d y upon d t का वैल्यू अभी आपने निकाल रखा है पीछे, ये वाला क्या है जी, ए कॉस टी, क्या रख देंगे यहाँ पे स्टूडेंट, ए कॉस टी और into d t upon d x, d t upon d x का वैल्यू देखिए ये वाला रख देंगे आप, साइन टी अपॉन में ए कॉस स्क्वायर टी, क्या जी, साइन टी अपॉन में ए कॉस स्क्वायर टी, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ पे क्या क्या चीज़ कैंसिल हो गई आपकी, एक तो ए से ये मुझे करता हुआ दिखाई दे रहा है, एक कॉस से एक कॉस पावर क्या हो जाएगी कैंसिल, तो आपका सिंपली यहाँ पे क्या बचा स्टूडेंट, साइन टी बचा और नीचे बचा आपका क्या कॉस टी, और साइन अपॉन कॉस आप अच्छी तरह से जानते हैं क्या होता है, टेन टी होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका d y upon d x का फाइनल आंसर, क्या हो गया जी, टेन टी हो गया, कितना आ गया टेन टी, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और। तो चलिए स्टूडेंट ये क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, x equal to a sec theta and y equal to है बी टेन थीटा, क्लियर है। इसको आप अच्छे तरीके से करेंगे, वही d y upon d x निकालना है, पैरामीट्रिक फॉर्म है, पैरामीटर कौन है इसमें थीटा है, ठीक है, यानी कि इसमें थीटा के रेस्पेक्ट में होगा ना कि टी के, क्योंकि थीटा आ गया, जहां पे टी होगा वहां पे टी के रेस्पेक्ट में करेंगे। तो आप लिखिएगा differentiate with respect to theta, तो थीटा के रेस्पेक्ट में दोनों का, इधर हो जाएगा आपका d x upon d theta, इधर आपका एक है स्टूडेंट कांस्टेंट, तो डी अपॉन डी थीटा किसका होगा आपका सेक थीटा का, क्लियर है। तो ए सेक थीटा का आपको फॉर्मूला बता रखा है, जो फॉर्मूला वाला वीडियो है आप उसको देख सकते हैं। तो सेक थीटा का होता है sec theta tan theta, clear है, फाइनल हो गया इसका खत्म, क्योंकि ये भी थीटा था और ये भी थीटा था, सेक थीटा टेन थीटा। ये आ गया आपका d x upon d theta का वैल्यू, इसको पलट दो क्योंकि जो फॉर्मूला होता है उसमें इसको पलटना पड़ता है, तो ये हो जाएगा पलट, इसके नीचे के ले लो वन ले लो, तो ये हो जाएगा one upon a sec theta और टेन थीटा, ठीक है स्टूडेंट, ये हमने पलट दिया, डन है बात। चलिए इसको अब वाई वाला भी छोटा सा इधर कर लेते हैं, इधर हो जाएगा d y upon d theta, इधर बी क्या है कांस्टेंट है, तो डी अपॉन डी थीटा किसका होगा स्टूडेंट टेन थीटा का होगा, इधर d y upon d theta कर लें, टेन थीटा का होता है, अभी बताओ ऊपर आपको सेक स्क्वायर थीटा कितना होता है स्टूडेंट टेन थीटा का सेक स्क्वायर थीटा। तो ये भी आ गया और ये भी आपको पता है d y upon d x का वैल्यू, ठीक है। Now d y upon d x equal to क्या होता है d y upon d theta, यहाँ पे थीटा आएगा ना, टी नहीं आएगा, डी थीटा अपॉन क्या होता है डी एक्स होता है, यानी कि d t upon d x, यहाँ पे थीटा चल रहा है। देखिए student d y upon d x का वैल्यू आपने निकाल रखा, ये इसको रख दीजिए बी सेक स्क्वायर थीटा इंटू इसका वैल्यू ये निकाल रखा आपने, पलट दिया ऑलरेडी, तो इसको रख दीजिए a sec theta into tan theta, ठीक है स्टूडेंट। आपका कुछ यहाँ पे कैंसिल हो रहा होगा, बी तो नहीं हो रहा लेकिन सेक से एक सेक पावर कैंसिल हो गए, तो ऊपर तो बचा स्टूडेंट बी सेक थीटा, क्या बचा सेक थीटा, स्क्वायर नहीं सेक सेक थीटा बचेगा क्योंकि एक पावर क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी, ठीक है स्टूडेंट। नीचे आपका ए बचा और क्या बचा, एक पावर कट गया तो केवल टेन थीटा बचेगा, क्या बचेगा टेन थीटा। स्टूडेंट आप बी अपॉन ए को ऐसे रहने दे, सेक सेक किसका रेसिप्रोकल है, कॉस का, यानी कि वन अपॉन कॉस थीटा लिख दीजिए, और नीचे टेन को क्या लिख सकते हैं आप, sine theta upon cos theta रख सकते हैं, रख सकते हैं, रख सकते हैं, साइन अपॉन कॉस होता है। इन चार चार इनको पलट दीजिए, यानी कि इसको लिख दीजिए आप वन अपॉन कॉस तो रहेगा ही, इंटू ये पलट जाएगा यानी कि कॉस थीटा अपॉन कितना हो जाएगा स्टूडेंट, साइन थीटा हो जाएगा। क्या ये अपॉन का अपॉन हो गया ना, तो ये दो चीज़ तो ऐसी रहेंगी, वन अपॉन कॉस तो है ही, ये वाला पलट जाएगा, कॉस ऊपर और साइन नीचे, तो यहाँ पे कॉस से कॉस क्या हो जाएगा स्टूडेंट आपका कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो बी अपॉन ए क्या बचा आपका वन अपॉन नीचे क्या बचा साइन थीटा, और वन अपॉन साइन क्या होता है स्टूडेंट आपको पता है, साइन किसका रेसिप्रोकल है, कॉसेक का है, तो यहाँ पे आ जाएगा कॉसेक थीटा, ठीक है। ये आ गया आपका फाइनल आंसर, यानी कि d y upon d x का वैल्यू। कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आई होप आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो चलिए ये क्वेश्चन आपके पास क्वेश्चन नंबर टेन स्टूडेंट, इसको भी अच्छी तरीके से हम करते हैं। D y upon d x निकालना है, एक्स इक्वल टू दिया है, वाई इक्वल टू दिया है, यानी कि पैरामीट्रिक फॉर्म है, और पैरामीटर कौन है इसमें, थीटा जा रहा है, ठीक है स्टूडेंट। तो चलिए करते हैं differentiate with respect to theta, ठीक है। Differentiate विथ रेस्पेक्ट टू किसके रेस्पेक्ट में करना है, थीटा के रेस्पेक्ट में आप करेंगे, क्योंकि थीटा ही दिख रहा है आपको। इधर हो जाएगा d x upon d theta, इधर ए क्या स्टूडेंट कांस्टेंट है, तो डी अपॉन डी थीटा किसका होगा, अंदर हो जाएगा कॉस थीटा का, और plus d upon d theta किसका हो जाएगा, थीटा इंटू साइन थीटा का, ठीक है स्टूडेंट, कोई प्रॉब्लम। चलिए तो ए कॉस थीटा का क्या होता है, माइनस का साइन थीटा होता है। यहाँ पे स्टूडेंट प्रॉपर आप प्रोडक्ट वाला रूल लगाएंगे, आपको पता ना प्रोडक्ट वाला रूल क्या होता है, आपको कई बार मैं बता भी चुका हूँ कि अगर डी अपॉन डी एक्स अगर आपके पास अगर यू है और एक वी है तो यू आएगा, फिर आएगा डी अपॉन डी एक्स किसका, वी का, प्लस क्या आएगा, वी आएगा, और डी अपॉन डी एक्स किसका हो जाएगा, यू का। ये होता है प्रोडक्ट रूल, ठीक है स्टूडेंट, कि अगर दो फंक्शन प्रोडक्ट में दिए हैं तो उनका फॉर्मूला लगाएंगे, ऐसे नहीं कि आप थीटा का सर वन लिख दें और साइन का कॉस, ये गलत तरीका है, ठीक है। तो पहले थीटा आएगा, डी अपॉन डी थीटा किसका हो जाएगा स्टूडेंट आपका, साइन थीटा का हो जाएगा, प्लस साइन थीटा आगे आ जाएगा, और डी अपॉन डी थीटा फिर किसका होगा आपका, थीटा का हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से प्रॉपर आप फॉर्मूले में लगाएंगे। तो ए यहाँ हो जाएगा आपका माइनस का कितना, sine theta plus theta, sine theta का क्या होता है cos theta final plus sine theta, और आपको पता है थीटा का क्या होता है, वन होता है, जिसको कि लिखने की जरूरत नहीं है। D upon d theta, theta का कितना होगा वन, जैसे d upon d x, x का कितना होता है वन, कैसे होता है आपको पता है। देखिए माइनस का साइन थीटा और प्लस का साइन थीटा क्या हो गया कैंसिल, तो क्या बचा आपके पास final a theta cos theta बचा, a theta cos theta. Student ये किसका वैल्यू आ गया d x upon d theta का, इसको पलट दीजिए, पलटते क्यों हैं, क्योंकि जो फॉर्मूला होता है d y upon d x का उसमें पलटा रहता है, ठीक है। इसको हम पहले ही पलट देते हैं। यहाँ नीचे के ले लो सपोर्ट के लिए वन, तो वन ऊपर गया यानी कि वन अपॉन क्या हो जाएगा, ए थीटा कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है। इसको भी पलटा तो इधर भी पलटना पड़ेगा, क्लियर। तो ये हो गया आपका एक वैल्यू। अभी वाई वाला भी तो अभी तो वाई वाला को आप नोट कर लीजिए पहले, तो उसको भी आपको सॉल्व करना है सेम एज इट इज जैसे अभी किया, ठीक है। एंड आपके पास y इक्वल टू क्या है, मैंने कहा ए ब्रैकेट में है साइन थीटा माइनस थीटा और कॉस थीटा, ठीक है स्टूडेंट। तो आप क्या करेंगे, differentiate with respect to theta आप लिख लीजिएगा d y upon d theta, a constant है, डी अपॉन डी थीटा किसका होगा, साइन थीटा का, फिर minus d upon d theta किसका होगा student, theta into cos theta का होगा, ठीक है जी। कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए यहाँ तक, ठीक है, आई होप। चलिए तो यहाँ पे स्टूडेंट आप ए साइन थीटा का क्या होता है आपको पता है, कॉस थीटा होता है, माइनस यहाँ पे प्रोडक्ट रूल, लेकिन स्टूडेंट यहाँ पे थोड़ा ना बाहर माइनस है, इसलिए जो भी फॉर्म लगाया ब्रैकेट के अंदर लगाए, क्यों, क्योंकि अभी साइन फिर चेंज होंगे ना माइनस के कारण। तो थीटा पहले यू, फिर d upon d d theta किसका होगा, वी, वी मतलब कॉस थीटा, फिर क्या आ जाएगा आपका ये भी आ गया जाएगा कॉस थीटा, फिर डी अपॉन डी थीटा किसका होगा, फिर थीटा का होगा, ठीक है। और ब्रैकेट ये इसका ये लगाया था, ये बंद भी करना पड़ेगा। और ब्रैकेट क्यों लगाया, क्योंकि बाहर क्या था, माइनस था, ऊपर देखा होगा ऊपर नहीं लगाया, क्यों, क्योंकि ऊपर बाहर प्लस था, कोई फर्क नहीं पड़ेगा साइन पे। चलिए तो ए कॉस थीटा, क्योंकि स्टूडेंट ज़्यादातर ना यहीं पे गलती करते हैं, हमने देखा अक्सर यहीं पे वो गलती करते हैं ज़्यादातर, क्यों, क्योंकि देखिए वो माइनस को ब्रैकेट नहीं लगाते, वो सीधा सीधा एक जैसा कर देते हैं, मतलब ब्रैकेट नहीं लगाएंगे तो ये माइनस का होगा और ये ऑटोमेटिक प्लस का समझाएगा, जबकि ऐसा नहीं है। आप ब्रैकेट खोलेंगे दोनों किसके हो जाएंगे, माइनस के हो जाएंगे। पहले आप पहले कर लीजिए, बल्कि थीटा कॉस थीटा का क्या होगा, माइनस का साइन थीटा, ये माइनस हमने यहाँ लगा दिया, यहाँ भी लगा सकते थे इनटू में, ठीक है। तो सीधा कर दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये हो गया कॉस थीटा, डी थीटा कितना होता है, थीटा का d upon d theta, theta का वन होता है, ठीक है स्टूडेंट। तो ए ब्रैकेट में जाएंगे कॉस थीटा, ब्रैकेट खोलिए, माइनस माइनस देखिए प्लस हो गया ना, साइन चेंज हुआ कि नहीं हुआ, यहाँ भी माइनस प्लस माइनस का हो जाएगा, ठीक है, कॉस थीटा। अभी के यहाँ पे स्टूडेंट आपका कुछ चीज़ कैंसिल हो गया, कॉस थीटा से कॉस थीटा कैंसिल, क्योंकि एक प्लस का है और एक माइनस का है, प्लस का माइनस का, तो ये आपका बचा ए थीटा साइन थीटा। ये किसका वैल्यू आया स्टूडेंट आपका, d y upon d theta का वैल्यू, ठीक है। अब आपको किसका वैल्यू निकालना है, हमने कहा आपको तो निकालना है किसका value, d y upon d x का वैल्यू। तो स्टूडेंट आप निकाल लें d y upon d x का वैल्यू कैसे, d y upon d theta into कर लीजिएगा आप d theta upon d x, आप प्रॉपर फॉर्मूला लगाएंगे। D y upon d theta का वैल्यू निकाल रखा, रख दीजिए ए ए थीटा और साइन थीटा, ठीक है स्टूडेंट, इंटू इसका वैल्यू देखिए ये आपका one upon a theta cos theta, यहाँ पर रख दीजिए वन अपॉन ए थीटा और कॉस थीटा आप रख देंगे, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ पे कोई चीज़ आपकी क्या हो रही है, कैंसिल हो रही है, देखिए ए थीटा ए थीटा क्या हो गया, कैंसिल, तो क्या बचा साइन वन जा साइन, यानी कि sine theta upon cos theta आपका बच रहा है, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ पे रख दें साइन थीटा अपॉन में आ जाएगा आपका cos theta, sine upon cos क्या होता है टेन थीटा, तो यही आपका क्या है फाइनल आंसर आ गया, ठीक है स्टूडेंट। किसका वैल्यू हो गया ये, d y upon d x का वैल्यू आ गया, ठीक है स्टूडेंट। आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे अच्छी तरह से, ठीक है। Thank you so much for watching this video.